दोस्तों अभी करेंटली अगर बात करें तो जो Pi Coin Huobi global exchange पर लिस्ट हुआ है वो 260 यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। 29 ऑफ दिसंबर की इसको लिस्टिंग हुई थी और वहां से इसकी प्राइस में लगातार अप ट्रेंड, लगातार फ्लक्चुएशन देखने को मिली। 345 यूएसडी वाला नया हाई बनाया, 0.01 यूएसडी पर लिस्ट हुआ था और 345 यूएसडी वाला एरिया ट्राई किया, यानी कि 34,500% का मूवमेंट देखने को मिला। और, और ऐसा नहीं है कि लिस्टिंग हुई और प्राइस में ऊपर मूवमेंट देखने को मिला और जस्ट मिनट में डंप देखने को मिला, ऐसा नहीं हुआ है। लगातार मूवमेंट हो रहा है और एक अच्छे एरिया पर स्टेबल भी है। चाहे वो Pi Coin जो लिस्ट हुआ है वो मेन Pi Coin नहीं है। तो इससे रिलेटेड हम बात करेंगे कि क्या आपको अभी जो Pi Coin ट्रेड कर रहा है हुबई ग्लोबल एक्सचेंज पर उसको बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। अगर आप उस टाइम बाय करते तो कितना प्रॉफिट जनरेट कर पाते। क्या मैंने इस कॉइन को बाय किया है या फिर किसी ने भी बाय किया है? कर तो रहे हैं कोई ना कोई, तो जब ट्रेड हो रहा है तो कोई ना कोई तो इस कॉइन को बाय कर रहे हैं। तो अभी ये 266 पर ट्रेड कर रहा है। यहाँ पर हम हुबई ग्लोबल एक्सचेंज का जो चार्ट है वो ओपन करते हैं। तो जैसे ही लिस्टिंग हुई थी लगातार उसमें मूवमेंट देखने को मिला। 0.01 पर लिस्टिंग हुई थी, मूवमेंट देखने को मिला। तो अगर यहाँ पर हम देखें कि कितने कॉइन सर्कुलेशन में है तो इसकी तो हम एग्जैक्ट कैलकुलेशन तो नहीं कर सकते, लेकिन यहाँ पर हम चार्ट में देखें, 30 मिनट का चार्ट ओपन करते हैं तो नीचे जो आपको कॉइन दिख रहे हैं, ये जो कैंडल है, यानी कि एक कैंडल में ऑलमोस्ट 5500 के अराउंड में कैंडल्स में एक कैंडल में ये हमें इतने जो कॉइन है वो सर्कुलेशन में देखने को मिल रहे हैं। यानी कि ओवरऑल हम कहें तो 1 और 2 लाख से ज़्यादा कॉइन्स नहीं होंगे, ये ज़्यादा से ज़्यादा होंगे तो 2 लाख कॉइन्स सर्कुलेशन में होंगे। तो एक चीज़ तो कुछ टाइम से चल रही थी कि कोई कॉइन खरीद रहा था, Pi Coin जो है वो कोई खरीद रहा था, कोई 1 यूएसडीटी में खरीद रहा था, 1 यूएसडीटी तो नहीं लेकिन 0.1 या फिर 0.2 यूएसडीटी यानी कि 10 रुपये या 20 रुपये के अराउंड में खरीद रहा था। तो हो सकता है कि उसकी तरफ से कोई अनऑथोराइज्ड जो लिस्टिंग की गई है। ये तो हो गई लिस्टिंग की बात। अब बात कर लेते हैं कि क्या आपको इस कॉइन को बाय करना चाहिए अभी करंट सिचुएशन में। तो देखिए अभी करंट सिचुएशन में तो आपको बाय करना बहुत बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है, लेकिन अगर हम यहाँ पर एक डाटा निकालें कि हम इस कॉइन को जब लिस्टिंग हुई थी 0.011 सेंट पर लिस्टिंग हुई थी, हम बात कर ले कर रहे हैं 1 यूएसडीटी की, कि अगर हम इस कॉइन को 1 यूएसडीटी पर बाय कर लेते, बाई चांस मैंने यहाँ पर इस कॉइन को 1 यूएसडीटी पर बाय किया, कितने रुपए का, 1000 रुपये का बाय किया, यानी कि 1000 रुपये में मुझे 1 यूएसडीटी में कितने कॉइन आते, ऑलमोस्ट आते मेरे पास 11 कॉइन, 11 से थोड़ा बहुत ऊपर मान लीजिए, क्योंकि अगर 88 के अराउंड में 88 रुपीज़ का एक यूएसडीटी है तो 11 कॉइन मेरे पास आते, यूएसडीटी में ये बात कर रहा हूँ मैं, 11 कॉइन मेरे पास आते। अब मैं इस कॉइन को अगर यहाँ पर इसने 345 यूएसडीटी वाला एरिया ट्राई किया था, वहाँ पर बेचता तो मुझे कितना प्रॉफिट होता, मैं 1000 रुपये से कमा पाता 3,45,000 रुपीज़, यानी कि 3,45,000 रुपये। और अगर चलिए ठीक है, मुझे नहीं पता कि ये कॉइन कहाँ तक जाएगा, मैं वेट करता, एक दिन दो दिन भी वेट करता। एक ये रिस्क वाली बात बता रहा हूँ आपको, बाई नहीं करना। 1000 रुपये कोई बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं होता। और मिनिमम मैं अगर यहाँ पर बात करूँ बहुत सारे ऐसे इन्वेस्टर हैं जिस जिनको मैं पर्सनली भी जानता हूं और यहाँ पर हमारे यूट्यूब चैनल से भी जुड़े हुए हैं। मिनिमम फोर्टी थाउजेंड से लेके एटी थाउजेंड के बीच में इन्वेस्ट किए हुए हैं और उनका पोर्टफोलियो टेन टू ट्वेंटी थाउजेंड का अराउंड आ चुका है। तो वन थाउजेंड उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं, उनके लिए नहीं, कोई नया भी इन्वेस्टर है उसके लिए भी। वन थाउजेंड के कितने हो जाते हैं? अगर मैं अभी आज की प्राइस बात करूं तो टू फिफ्टी यूएसडी पर ये कॉइन ट्रेड कर रहा है, यानी कि मुझे एक हज़ार रुपये के कितने बन जाते हैं मेरे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ बन जाते हैं मेरे एक, एक हज़ार रुपये के। तो ये चीज़ें देखने को मिल रही है, एक हज़ार रुपये के मेरे टू लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ बन जाते। तो ये हो, ये बात है रिस्क वाली बात है कि यहाँ से अगर हम रिस्क लेते तो हमें इतना परसेंट का मुनाफा होता। वन यूएसडीटी से बात कर रहा हूँ मैं, ये वन यूएसडीटी से। लेकिन ये उस टाइम की बात थी जब हम इस कॉइन को वन यूएसडीटी, टू यूएसडीटी या फिर एक बॉटम वाला जो एरिया है वहाँ पर अगर बाय करते तो। लेकिन अभी अगर करंट सिचुएशन की अगर मैं बात करूँ, मेरे तरफ से अगर आपको मेरा पॉइंट दूँ तो अभी इस कॉइन को बाय करना आपके लिए बहुत बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। वन थाउजेंड रुपीज़ भी अभी इसमें नहीं डालना। जो मूवमेंट होना था, जो हाइप क्रिएट होनी थी वो हो चुकी है। जिन लोगों ने पैसा डाल दिया नीचे की तरफ, हो सकता है उन लोगों ने मुनाफा लिया होगा, और जिन लोगों ने ऊपर की तरफ बाय कर लिया थ्री हंड्रेड पर भी बाय किया होगा किसी ने, उनका थोड़ा बहुत लॉस होगा। तो धीरे धीरे ये जो न्यूज़ है जो, सर, जो सर्कुलेट हो रही है कि जो पाई मेन Pi Coin है वो लिस्ट नहीं हुआ है, तो ये चीज़ें सब जगह फैल चुकी। अब इसको मुझे नहीं लगता कि कोई बाय करेगा। जो नया इन्वेस्टर है जिसको बिल्कुल बिल्कुल नॉलेज ही नहीं है कि क्या Pi Coin है, क्या है क्या नहीं, उसने एक एक्सीडेंटली हुबई ग्लोबल एक्सचेंज को प्ले स्टोर से डाउनलोड किया, वहाँ पर अकाउंट बना और उसने Pi Coin देखा, कहीं से भी देखा Pi Coin और बाय कर लिया। तो ये चीज़ें हो सकती है, वो ज़रूर बाय करेगा। तो ऐसी गलती आपको नहीं करनी है। और अगर आप गलती फिर भी करते हैं तो बहुत सारे लोग फिर भी गलती करते हैं, तो बहुत ज़्यादा रिसर्च करनी है और बहुत ज़्यादा अमाउंट नहीं लगाना, एक हज़ार या दो हज़ार लगाना है, वो भी मैं आपको मना कर रहा हूँ। लेकिन कुछ ऐसी कंडीशन रहती है, हमारा मन नहीं मानता है, हम कितना ही कंट्रोल करें लेकिन हम बाय कर लेते हैं कि इतना परसेंट बढ़ गया। मैं भी, मेरे दिमाग में भी ये चीज़ें जब ये पढ़ रहा था तो मेरे दिमाग में ये चीज़ें हो रही थी, लेकिन मैंने बहुत ज़्यादा कंट्रोल किया। लेकिन अगर कहीं ना कहीं हुबई ग्लोबल एक्सचेंज पे मेरी, मेरा अकाउंट होता, मैंने अकाउंट भी क्रिएट नहीं किया, मेरा अकाउंट होता तो हो सकता था मेरे पास वॉलेट में पैसे होते हुबई ग्लोबल एक्सचेंज के, मैं शायद इसको बाय कर लेता, या चाहे हंड्रेड यूएसडी पर बाय करता, फिफ्टी पर, वो अलग चीज़ें हैं, या फिर थ्री हंड्रेड पर बाय करता, लेकिन मैं बाय कर लेता। तो ये सा किसी की साथ भी ये चीज़ें हो सकती है, साइकोलॉजिकली चीज़ है ये, तो ह्यूमन बिहेवियर है कि हम अपने मन पर कितना कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। मैं, मेरा जो पर्पस था वीडियो क्रिएट करने का वो था कि आपको इस कॉइन को बाय करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। बाकी जो भी आपको करना है वो आपके खुद का रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें।
जहां पर बाय और सेल खुद के रिस्क खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे। वीडियो अच्छा लगा है आपको, अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस टाइप की रेगुलर अपडेट्स आपको मिलते रहे। बेल आइकन को प्रेस कर दें। डिस्क्रिप्शन में हमारे सोशल मीडिया अकाउंट्स के लिंक हैं, उनको भी आप ज़रूर फॉलो कर लें। Thank you.